Hey guys, कैसे हैं आप सब? I hope you guys are very well. Welcome to the channel. आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मोदक। यस गाइस, आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी modak की recipe. देख रहे हैं ना ये मोदक कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। एंड बिलीव मी गाइस, जितने अच्छे ये देखने में लग रहे हैं ना, इनका स्वाद भी उतना ही ज़्यादा अच्छा है। और इसे मैंने सिर्फ दो ingredient से बनाया है। ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। गणेश चतुर्थी आ गई है, यानी आज ही है, तो मोदक बनाना तो बनता है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं nariyalkemodak बनाने की recipe. Nariyalkemodak बनाने के लिए गैस में मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। इसमें मैं डाल दूंगी एक चम्मच शुद्ध घी। घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे और जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा तो इसमें मैं डाल दूंगी दो कप या फिर दो कटोरी नारियल का बुरादा। यस गाइस, जिसे deccicated coconut भी बोलते हैं और ये ग्रॉसरी शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, या फिर आप नारियल को, सूखे नारियल को ग्रेट भी करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इसे लो फ्लेम में दो से तीन से चार मिनट हम अच्छे से भूंज लेंगे। याद रखिएगा गाइस, लो फ्लेम में भूंजेगा, हाई फ्लेम में नहीं, नहीं तो जो नारियल है वो जल जाएंगे और वो अच्छे नहीं लगते हैं खाने में। तो बस दो से तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें मिला दूंगी condensed milk. यस गाइस, इसे हम condensed milk से बनाएंगे। इसमें ना हम मावा का ना ही चीनी का किसी का भी उपयोग नहीं करेंगे। तो मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा। दो कटोरी हमने नारियल का बुरादा लिया है तो एक कटोरी हम condensed milk लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम बना लेते हैं Stuffing. Stuffing बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच बादाम का पाउडर लिया है, एक चम्मच पिस्ता का पाउडर लिया है और जो हमने नारियल का मिश्रण बनाया था उसे थोड़ा सा ले लिया है और इसमें मैंने फूड कलर डाल दिया है। मेरे पास red, red orange food colour था, उसे मैंने इसमें मिक्स कर लिया है। अब बना लेते हैं मोदक। तो डो में से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, यानी कि जो हमने मिक्सचर बनाया उसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, उसे इस तरीके से फ्लैट करेंगे और बीच में थोड़ा सा जगह बना देंगे ताकि हम इसमें Stuffing डाल सकें। तो ये देखिए इस तरीके से, और इसमें हम Stuffing डाल देंगे। Stuffing आप थोड़ी सी ही डालिएगा, नहीं तो जब आप इसे मोदक का शेप देंगे तो वो Stuffing जो है बाहर आ जाएगी। और बस इसे मोदक का शेप देते हुए बंद कर देंगे। तो देखा ना गाइस कितना आसान है इसे बनाना। और ये देखिए मोदक का शेप भी बन गया। अब मोल्ड जैसा डिज़ाइन देने के लिए हम एक फोर्क की मदद से इसमें लाइंस बना देंगे। आप चाहें तो चाकू से या फिर टूथपिक से भी इसमें लाइन बना सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से।
मैंने फोर्क की मदद से इसमें लाइंस बना ली हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट मोदक जैसे ही दिख रहा है। तो ये देखिए गाइस, एक मोदक हमारा बनकर तैयार हो गया है। बस इसी तरीके से मैं सभी मोदक को बना लूँगी। मिश्रण में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, उसमें Stuffing डालेंगे, मोदक का शेप देंगे और फोर्क की मदद से उसमें डिज़ाइन कर देंगे। तो ये देखिए गाइस, दूसरा मोदक भी बन गया। इसी तरीके से मैंने सभी मोदक को बना लिए हैं और देखा ना आपने कितना आसान है इसे बनाना। और इसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा पिस्ता डालकर डेकोरेट कर लिया है। तो इस गणेश चतुर्थी ज़रूर इसे बनाइए, बहुत ही आसान है, दो ingredient से बन जाता है। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं नए वीडियोस डालूं तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.